कहते हैं शौक बड़ी चीज है और सबके अपने अपने शौक होते हैं किसी को अच्छे खाने का शौक है तो किसी को महंगी चीजों का लेकिन आज हम अपने पड़ोसी देश चीन की लोगों के शौक के बारे में बात करेंगे क्योंकि इनके शौक अजीब और गरीब होते हैं यूँ तो दुनिया में खाने के शौकीन लोग क्या क्या नहीं खाते लेकिन जब बात स्वाद और चटकारे की आ जाये तो लोग सहत को भी कुछ देर के लिए साइड में रखकर इनका जायका लेने लग जाते हैं लेकिन अगर हम आपको बताएं कि तला हुआ समुदरी घोडा, भेड का प्राइवेट पार्ट, चमगादर का सूप, आधी भी एक बड़ी अबादी का फेवरेट फूड है तो आप क्या कहेंगे यू तो दुनिया में नौनविज़ खाने वाले कडोलो लोग हैं, लेकिन चीन के अजब गजब फूड के बारे में लोग कम ही जानते हैं कोरोना काल में वोहान की एनिमल मार्केट के बारे में लोगों को पता चला। लेकिन चीन में ऐसे कई बाजार हैं जहां से लोग अपने पसंदिदा जीव खाने के लिए खाईते हैं। चीन में एक से बढ़कर एक चलने, रेंगने, उड़ने, तैरने वाले जानवर खाये जाते हैं। जिनके नाम बर सुननेने से आपका जी घबराने लग जाएगा। तो इस वीडियो में हम चीन के लोगों द्वारा खाये जाने वाले कुछ ऐसे ही फूड का जिक्र करने जा रहे हैं। नमबर एक भेड का प्राइवेट पार्ट जी हां चीन में भेड के प्राइवेट पार्ट को भी पकाकर बड़े मन से खाये जाता है। चीन के कई रेश्टराव में या डिश आपको देखने को मिल सकती हैं जो सुनने में ही अजीब लग रही है। भेड के लिंग को अस्थाने लोग बड़े चाव से खाते हैं और यह भी मानते हैं कि अस्वास्त के लिए बहुत फायदेमंद होता है। चीन में रेश्ण कीट को अस्थाने लोग चाव से खाते हैं इसका स्वाद जीएंगे या केकड़े जैसा होता है। रेश्ण के कीड़ों को चीन के स्थाने बजारों में कई तरह से पका कर या डिबबा बंद स्टॉक में बेचा जाता है। या आम तोर पर चावल या नूडल्स के साथ फ्राई करके परोसा जाता है। नमबर तीन चिकन टेस्टिकल्स होंकों के कई रेश्ट्रॉण के मेनू पर चिकन टेस्टिकल्स जरूर होते हैं। ये बड़ी सफेद फलियों की तरह देखते हैं जो अकसर उबले हुए या तले हुए होते हैं। उन्हें ग्राहाकों की पसंद के हिसाब से चावल या नूडल्स के साथ परोसा जाता है। डिनर में ये डिश्ट तो दबा कर खायी जाती है। कहा जाता है कि ये रसदार वेंजन पुर्सों की शारिक सकती बढ़ाने का काम करती है। और महिला की तवचा की रंगत में निखार लाते हैं। इस डिश्ट को सौट रखने के लिए उन्हें हलका पकाया जाता है। और पहली बार बाइट करने पर इसका रस मुह में आ जाता है। चीनी लोग इस डिश्ट को बहद मन से खाते हैं। चीन में फेमस ये सुप सुफलेट के घोसले से बनाया जाता है। ये छोटा पक्षी दश्चिन पूरु एशिया में पाया जाता है। और चमगादर की तरह ही अंधेरी गुफाओं में रहता है। इनके घोसले उनकी ही जीप के नीचे की ग्रंतियों दोरा नेमित चिपचिपी लार से बनते हैं। हवा के संपर्क में आने से लार का घोसला सक्त हो जाता है। चिडिया के घोसले के सूप को पकाने का तरीका इसे पानी में भीगोने के बाद धीरे धीरे भाब देना है। नमबर पांच चमगादर का सूप ये चीन में पिया जाने वाला एक स्पेशल सूप है। चिकन सोरुबा के साथ उबानले के बाद चमगादर को एक सूप के कटोरी में रखा जाता है। चमगादरों को चाकू और काटों की मदद से काट कर सूप के साथ खाया जाता है। चमगादर के पंखों की जिल्लियों के साथ साथ इस पकवान में बाल भी मौजूद रहता है। माना जाता है कि यह वेंजन भी काफी स्वाधिष्ट होता है। नमबर छे, बिच्चु, ची लोग बिच्चु को भी पका कर स्वाद लेकर खाते हैं, भाईवा, इन छोटे-छोटे बिच्चु को पहले तरा जाता है और एक कटोरे पर परोसा जाता है, यह डिश लोग पिरे सहरों की सड़कों पर जाता तर टूरिस्ट को आकरशित करती है चुकि बिच्चु पतले होते हैं, इसलिए वो मसालों के साथ कुरकरे बनते हैं, ऐसा माना जाता है कि बिच्चु खाने से कुछ मेडिकल डिसॉर्डर भी ठीक हो सकते हैं समुद्री घोड़े, यह समुद्री घोड़े को भी चीन में बड़े चाउ से खाया जाता है। एक चीनी कहवात है कि समुद्री घोड़ा खाने से 80 साल के दादा जी भी जवान हो सकते हैं।